नमस्कार दोस्तों, मैं कुंदन शर्मा आप लोग सामने फिर से हाजिर हूं एक नए बिजनेस अपॉर्चुनिटी के साथ में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप cotton wick का, आप देख रहे हैं ये cotton wick है, दिया में जो बाती आप लोग लगाते हैं ना, तो इसको cotton wick बोलते हैं। तो आप cotton wick का Manufacturing business कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, सबसे पहले बता दूं कि cotton wick का जो Manufacturing business है ये लघु उद्योग के अंदर आता है। तो फ्रेंड्स, इसमें आपका इन्वेस्टमेंट बहुत ही कम लगने वाला है, आप बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट में आप cotton wick का जो है बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको पूरा जानकारी दिया है कि अगर आपको cotton wick का Manufacturing business स्टार्ट करना है तो क्या चीज़ों की रिक्वायरमेंट रहेगी, कौन कौन से मशीन आपको लगने वाले हैं, कौन सा आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा और आपको कितना प्रॉफिट हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आप लोग जो है इस वीडियो को अंत तक बने रहें ताकि आपको इस वीडियो की पूरी जानकारी मिल सके। और फ्रेंड, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए ताकि फ्रेंड जितने मेरे नए नए वीडियो उसकी नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, बिना लेट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं कि अगर आप cotton wick का बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो पहले आपको अपने एरिया में सर्वे करना पड़ेगा। क्या चीज़ का सर्वे करना पड़ेगा? मैंने ये cotton wick जो है एक पास वाले दुकान से खरीदा है, तो उस दुकान वाले को कोई ना कोई सप्लाई करता होगा, किस रेट में सप्लाई करता होगा, तो ये आपको जानना पड़ेगा। कितने सप्लायर है आपके लोकल मार्केट में, वो भी आपको जानकारी होनी चाहिए। क्योंकि फ्रेंड्स, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके लोकेशन में जो है नंबर ऑफ सप्लायर आपको देखने को मिल जाए, नंबर ऑफ मैन्युफैक्चर जो है ऑलरेडी अवेलेबल हो। फ्रेंड, जब आपको ये जानकारी होगी तब आपको पूरी तरह से मालूम पड़ेगा कि मार्केट में अभी कितना कॉम्पिटिशन है। मार्केट में अगर ज़्यादा कॉम्पिटिशन होगा तो मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है कि आप इस बिजनेस में एंटर ना करें, क्योंकि फ्रेंड्स ये जो है पूरी तरह से लघु उद्योग बिजनेस है। आप लोगों को पता है कि लघु उद्योग बिजनेस जो है बहुत ही कम पैसे में स्टार्ट कर सकते हैं, बट उससे प्रॉफिट भी जो है कम ही मिलता है। ठीक है, तो मैंने आपको पहला क्या बताया कि आपको अपने एरिया को सर्वे करना पड़ेगा, आपको रेट की जानकारी होनी चाहिए कि ये जो पैकेट है, ये जो है पाँच रुपये वाला पैकेट है, तो पाँच रुपये वाला पैकेट जो है कितना में सप्लाई किया जा रहा है, ठीक है, ये आपको पूरी तरह से जानकारी होनी चाहिए। अगर जिस लोकेशन में आप रहते हैं, अगर उस लोकेशन में पहले से ही मैन्युफैक्चरर अवेलेबल है तो आपको उस मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में पहले विजिट करना चाहिए, वहाँ पे ये कितना बन रहा है ये आपको पूरी तरह से जानकारी हो जानी चाहिए। तो अगर आपके लोकल एरिया में कोई भी ऐसा मैन्युफैक्चरर अवेलेबल नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा कि आपको कितना मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आता है, क्योंकि फ्रेंड्स मैंने इस इंडस्ट्री में विजिट किया है और मैंने पूरी जानकारी ली है, तो मैं वो नॉलेज जो है आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं आपको cotton wick के मार्केट के बारे में आपको जानकारी दे दूं। फ्रेंड्स, cotton wick का मार्केट जो है काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और यहाँ पे कॉम्पिटिशन भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है। तो अगर आप इस बिजनेस को करने के लिए सोच रहे हैं तो फ्रेंड्स कहीं ना कहीं आपका जो रॉ मटेरियल जहाँ से भी आप लेके आएंगे वो आपको सस्ते में मिलना चाहिए, तभी आप इस बिजनेस में सही तरीके से टिक पाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि आप किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट रहेगी अगर आप cotton wick का बिजनेस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट है आपको एरिया का रहेगा। एरिया यहाँ पे 70 स्क्वायर फीट से लेकर 100 स्क्वायर फीट एरिया में आप इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको दो number of man power requirement रहेंगे।
पहला जो है आपको प्रोडक्शन के लिए लगेगा एंड जो दूसरा है पैकिंग के लिए लगेगा। तो मैंने यहाँ पे एक ही मैन पावर लिखा है। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो दूसरा मैन पावर है, जो भी उद्यमी होगा वो होगा। यहाँ पे अगर आप सोच रहे हैं कि मैं पूरा मैन पावर रख के जो है इस बिज़नेस को रन करूँगा, तो फ्रेंड्स आप इस बिज़नेस में घाटे में रहने वाले हैं अगर आप खुद से काम नहीं करेंगे तो। यहाँ पे आप घाटे में क्यों रहेंगे ये मैं वीडियो के अंत में बात करूँगा। तो यहाँ पे आपको मेनली जान लेना है कि आपको दो मैन पावर की रिक्वायरमेंट रहेगी। एक आपको मैन पावर हायर करना पड़ेगा एंड जो दूसरा मैन पावर आप खुद रहने वाला है, ठीक है। इसके बाद जो है यहाँ पे आपके पास में आपकी लोकल मार्केट का सर्वे रिपोर्ट होना चाहिए cotton wick का, ठीक है। अगर आपके पास में सर्वे रिपोर्ट नहीं है तो फ्रेंड्स मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि आप इस बिजनेस में एंटर ना करें। इसके बाद जो आपका नेक्स्ट रिक्वायरमेंट है इन्वेस्टमेंट, आपके पास में प्रॉपर इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा ये हम लोग इन्वेस्टमेंट के पोर्शन में जानेंगे। तो अब हम लोग बात करेंगे कि आपको cotton wick का बिजनेस स्टार्ट करने के लिए आपको कौन-कौन से रॉ मटेरियल आपको लगने वाले हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे आप क्या manufacturing करें, cotton wick. तो यहाँ पे आपको क्या लगेगा रॉ मटेरियल में, वाइट रॉ कॉटन रॉप। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो है आपका वाइट रॉ कॉटन रॉप है, यही आपका एज ए रॉ मटेरियल होने वाला है। अभी मार्केट में देखिए तो ये आपको अस्सी रुपये पर केजी के हिसाब से जो है आपका स्टार्ट हो जाता है। तो आपको अस्सी रुपये पर केजी के हिसाब से जो है आपको मार्केट में ये मिल जाएगा। कहीं कहीं पे नब्बे रुपये पर केजी, सौ रुपये पर केजी के हिसाब से जो है आपको मिलेगा ये रॉ मटेरियल। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, ये आपका टोटली डिपेंड करेगा कि आप किस लोकेशन से बिलोंग करते हैं। इसके बाद जो दूसरा आपका रॉ मटेरियल है, यहाँ पे आपको एज ए पैकेजिंग मटेरियल आपको परचेस करना पड़ेगा। फ्रेंड्स आप देख पा रहे होंगे ये जो आपका cotton wick है ये एक प्लास्टिक बैग में जो है ये फिल किया गया है। तो ये प्लास्टिक बैग जो है आपका एक रॉ मटेरियल बनने वाला है, तो ये आपको लेके आना पड़ेगा खरीद के। ये मार्केट में जो है एक सौ बीस रुपये पर केजी के हिसाब से आपको मिलता है। एक केजी में जो है आपका ढाई सौ से लेकर तीन सौ पीस के बीच में आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे मेनली जो है आपको ये दो रॉ मटेरियल में आपको रिक्वायरमेंट है। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं कि आपको इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए कौन-कौन से लाइसेंस लेने पड़ेंगे। तो आप लोगों को पता है कि ये जो बिजनेस है लघु उद्योग का बिजनेस है। तो लघु उद्योग का कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो उसमें आपको उद्यम रजिस्ट्रेशन लेना अनिवार्य होता है। तो आप उद्यम रजिस्ट्रेशन सबसे पहले लेंगे। अगर आप चाहें तो सिर्फ उद्यम रजिस्ट्रेशन में इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं, इसमें आपको कोई भी रोक टोक नहीं होने वाला है। इसके अलावा अगर आपको जीएसटी नंबर की रिक्वायरमेंट है तभी आप यहाँ पे जीएसटी नंबर ले, अन्यथा जो है आप जीएसटी नंबर को छोड़ दें। तो यहाँ पे मेनली मैंने दो लाइसेंस लिख दिए हैं और आप लोग का हर एक वीडियो में क्वेश्चन रहता है कि सर जीएसटी रेट कितना लगता है। तो यहाँ पे आप अगर cotton wick बनाते हैं तो फ्रेंड्स बारह परसेंट का जीएसटी रेट लगता है। तो जो भी रॉ मटेरियल आप परचेस करेंगे तो उस पर आपको जीएसटी लग के आएगा, तो आप जीएसटी क्लेम नहीं कर पाएंगे अगर आपके पास में जीएसटी नंबर नहीं रहेगा। तो इसलिए यहाँ पे आप ले भी सकते हैं, ये टोटली आप पे डिपेंड करता है। तो अगर आप जीएसटी को वॉलंटरी बेसिस पे लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। क्लियर यहाँ तक? तो अब सबसे बड़ा क्वेश्चन कि इस cotton wick को बनाने के लिए कौन-कौन से मशीन आपको लेने पड़ेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे जो सबसे पहला मशीन है आपको cotton wick making machine जो है आपको लेना पड़ेगा।
अभी जो मार्केट प्राइस है पैंतीस हज़ार रुपया प्लस अठारह percent GST plus transportation cost जो है आपको लगेगा। क्लियर फ्रेंड्स, ये जो मशीन है आपका कम में भी आ सकता है, ये टोटली डिपेंड करेगा कि आप किस सेलर से ये मशीन परचेस कर रहे हैं, या आप चाइनीज़ मशीन परचेस करें तो वो आप चाइनीज़ मशीन जो है आपका सस्ता में मिल जाता है, बट ये मेड इन India है, जहाँ से मैंने कोटेशन मंगाया तो उसका प्राइस जो है पैंतीस हज़ार रुपया प्लस अठारह परसेंट जी एस टी है, ठीक है। इसके बाद जो है आपको प्लास्टिक सीलिंग मशीन खरीदना पड़ेगा। फ्रेंड्स, ये जो है आपका पंद्रह सौ रुपये में बहुत ही अच्छा मशीन आ जाता है। ये आप देख रहे हैं, ये जो प्लास्टिक बैग है जिसके अंदर भरा हुआ है, इसके बाद ये सील किया गया है। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये सील किया गया है, ये जो सील किया गया है ये सीलिंग मशीन से सील किया गया है, तो इसलिए जो है आपको सीलिंग मशीन परचेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने मशीन दिखा दिया है और यहाँ पे आप सीलिंग मशीन को भी चेक कर सकते हैं। इस प्रकार से जो है आपका सीलिंग मशीन होगा जिसमें आप 16 इंची का पैकेट को जो है आप इस मशीन से सील कर सकते हैं। तो अब हम लोग बात करेंगे कि आपको कॉटन विक का लघु उद्योग स्टार्ट करने के लिए टोटल इन्वेस्टमेंट कितना करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट को मैंने पूरा बाइफर्केट करके दिखाया, तो इन्वेस्टमेंट के पोर्शन को ध्यान से देखिए। तो सबसे पहला जो इन्वेस्टमेंट है आपको मशीन के अगेंस्ट में यहाँ पे करना पड़ेगा। यहाँ पे जो मशीन का मैंने विथ जीएसटी प्राइस लिखा है इकतालीस हज़ार तीन सौ रुपया। इस मशीन का जो कैपेसिटी है 45 से 55 पीस पर मिनट निकलेगा। क्लियर यहाँ तक। इसके बाद जो दूसरा मशीन है आपको प्लास्टिक सीलिंग मशीन परचेस करना पड़ेगा, जिसके लिए मैंने पंद्रह सौ रुपये प्राइस लिखा है। इसके बाद आपको रॉ मटेरियल परचेस करना पड़ेगा। रॉ मटेरियल में सबसे पहला जो है आपको रॉ कॉटन परचेस करना पड़ेगा। इनिशियल जो है आपको तीन सौ पचहत्तर के जी परचेस करना पड़ेगा और मार्केट में मैंने बताया कि अस्सी रुपये पर केजी के हिसाब से आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे रॉ मटेरियल का जो प्राइस है आपको तीस हज़ार रुपया लगने वाला टोटल, ठीक है। इसके बाद जो है आपको प्लास्टिक बैग परचेस करना पड़ेगा, जो मैंने आपको प्लास्टिक बैग अभी दिखाया। तो 10 केजी जो है आपको प्लास्टिक बैग परचेस करना पड़ेगा, एक सौ बीस रुपये पर केजी के हिसाब से आपको मार्केट में ये अवेलेबल है, ठीक है। तो ये बारह सौ रुपये आपका यहाँ पे प्राइस लगेगा दस केजी का, क्लियर। इसके बाद जो है आपके पास में वर्किंग कैपिटल होना चाहिए इस बिजनेस को सही तरीके से रन करने के लिए। यहाँ पे जो वर्किंग कैपिटल है आपको पच्चीस हज़ार रुपया लगने वाला है। तो यानी कि यहाँ पे जो टोटल इन्वेस्टमेंट देखें तो आपका नाइन्टी नाइन थाउजेंड जो है आपका टोटल इन्वेस्टमेंट आने वाला है। तो यहाँ पे बोल सकते हैं कि अप्रोक्सीमेट जो है आप एक लाख के इन्वेस्टमेंट में कॉटन विक का आप बिजनेस जो है सही तरीके से रन कर सकते हैं। यहाँ पे सही तरीके से मैं क्यों बोल, क्योंकि मैंने यहाँ पे वर्किंग कैपिटल भी जो है एज ए इन्वेस्टमेंट पार्ट यहाँ पे जोड़ा है, इसलिए क्योंकि वर्किंग कैपिटल जो है आपके पास में यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये सफिशियंट है इस बिजनेस को सही तरीके से रन करने के लिए। क्लियर यहाँ तक। तो अब जो है हम लोग मेन पोर्शन में आएंगे कि आपका कितना रेवेन्यू आ सकता है इस लघु उद्योग से। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं कि ये जो है आपका कॉटन विक है, ये पाँच रुपये का पैकेट है। पाँच रुपये का जो पैकेट जो है इसमें जो है बहुत सारे लोकेशन में जो है फिफ्टी पीस मिलता है, बहुत सारे लोकेशन में तीस पीस मिलता है, बहुत सारे लोकेशन में चालीस पीस भी ये पाँच रुपये वाले पैकेट में फिल किया जाता है। बट मेरे लोकेशन में इसमें जो है 30 पीस यहाँ पे फिल किए गए हैं। तो मैं इस वीडियो में 30 पीस ही जो है पाँच रुपये पैकेट में कंसिडर करके चल रहा हूँ, ठीक है। इसी के हिसाब से मैंने पूरा प्रॉफिट यहाँ पे दिखाया है। यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने पूरा प्रोडक्शन एंड रेवेन्यू दिखाया है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि ऊपर जो भी मैं मशीन आप लोगों को दिखाया था उसका कैपेसिटी क्या था, 45 से 55 पीस पर मिनट उस मशीन से निकलेगा। बट यहाँ पे जो भी मशीन का प्रोडक्शन कैपेसिटी होता है तो आप जो है उतना नहीं निकाल पाएंगे, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे कोई भी 100% एफिशिएंसी नहीं रहता है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे एवरेज प्रोडक्शन पर मिनट जो है कंसीडर किया है। तो एक मिनट में 30 पीस जो है आपका निकलने वाला है। फ्रेंड्स ये मैं एक्चुअली बता रहा हूँ क्योंकि मैंने इसका मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री विजिट किया है, इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। 30 पीस पर मिनट जो है उस मशीन से निकलने वाले हैं। तो यहाँ पे आपका पर आवर में कितना निकलने वाला है, तो आप लोग पता है कि एक घंटे में 60 मिनट होता है, तो मैंने 60 से इंटू किया तो 1800 पीस जो है एक घंटे में निकलने वाला है। तो यहाँ पे मैंने 8 घंटे का प्रोडक्शन यहाँ पे कैलकुलेट किया है, तो 8 घंटे में यहाँ पे 14,400 पीस जो है निकल के आ रहा है। तो यहाँ पे आपका एक दिन का नंबर ऑफ पीसेस निकल के आ गया कि एक दिन में आपका टोटल कितना प्रोडक्शन होगा। तो टोटल जो प्रोडक्शन है 14,400 पीसेस निकल के आने वाला है, ठीक है। फ्रेंड्स यहाँ पे आप जो भी मशीन यूज़ करेंगे ये आपका डबल प्रोडक्शन वाला होगा, यानी फ्रेंड्स दोनों साइड से जो है आपका cotton wick निकलेगा, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे आप लोगों को एक दिन का प्रोडक्शन पता चल गया। तो यहाँ पे मैंने पूरे महीने का प्रोडक्शन निकाला है, तो पूरे महीने में मैंने 26 वर्किंग डेज यहाँ पे कंसिडर किया है। तो इसके हिसाब से 3,74,400 पीसेस जो है पूरे महीने में यहाँ पे आप प्रोडक्शन करेंगे अपने बिजनेस से। क्लियर यहाँ तक? तो यहाँ पे देख रहे हैं मैंने एक डिस्क्लेमर भी दिया है, यानी कि नोट में लिख दिया है कि ऊपर का जो ये आपका प्रोडक्शन फिगर दिख रहा होगा ना, ये तभी पॉसिबल है जब आपके यूनिट में कंटिन्यूअस 8 घंटे लाइन अवेलेबल रहे, क्योंकि फ्रेंड्स जो भी मशीन आप लेंगे वो लाइन से चलेगा। तो लाइन अगर नहीं रहेगा पूरे 8 घंटे तब तक जो है आप इतना number of cotton wick pieces जो है प्रोडक्शन नहीं कर पाएंगे। अब हम लोग आगे कैलकुलेशन की ओर चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने बताया है कि एक केजी रो कॉटन रोप में आपको कितना नंबर ऑफ cotton wick मिलेगा। तो एक केजी कॉटन रोप में जो है आपको 900 से लेके 1000 पीस जो है आपको cotton wick मिलेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आप ये राउंड वाला cotton wick आप प्रोडक्शन करेंगे तभी आपका 900 से लेके 1000 पीस जो है एक केजी रो कॉटन में आपका निकलेगा। तो यहाँ पे पूरे मंथ का प्रोडक्शन आपको पता है कि पूरे मंथ में जो है आपका इतना पीस निकल रहा है, ठीक है। तो इसके हिसाब से आपका कितना रॉ मटेरियल का खपत होगा, तो यहाँ पे 375 केजी का रॉ मटेरियल आपका खपत होगा। तो मैंने ऊपर रॉ मटेरियल में यहाँ पे दिखाया था, देख रहे हैं यहाँ पे रॉ मटेरियल में मैंने 375 केजी आप लोग को दिखाया है, क्लियर। तो यहाँ पे जो आपका cotton wick का साइज होगा वो 2 इंची का होगा अगर आप ये प्रोडक्शन करते हैं तो, ठीक है। और यहाँ पे जो भी आप cotton wick प्रोडक्शन करेंगे फ्रेंड्स उसका जो साइज है 2 इंच का रहेगा, मैंने यहाँ पे लिख दिया है 2 इंच का जो है आपका cotton wick का साइज होगा, ठीक है। तो नीचे मैंने यहाँ पे कंसिडर किया है, यहाँ पे हम लोग जो है टोटल 5 रुपया वाले पैकेट की बात करेंगे, यानी फ्रेंड्स ये जो है पाँच रुपये वाला ही पैकेट है। तो आप जो है इस पैकेट में कितना आप अर्न करेंगे पर पैकेट, वो मैंने दिखाया है। तो हम लोग यहाँ पे टोटल जो पैकेजिंग करेंगे वो पाँच रुपये वाला ही पैकेट करने वाले हैं। क्लियर। तो यहाँ पे पाँच रुपये वाले पैकेट में तीस पीस से लेकर पचास पीस होता है, जैसा मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे अगर तीस पीस कंसिडर करके हम लोग चल रहे हैं तो तीस पीस में जो है यहाँ पे जो Manufacturing कॉस्ट है तीन रुपया आपको आता है। कितना आता है? तीन रुपया आपका आता है। तो इसके हिसाब से पूरे मंथ में जो है आप तीन लाख चौहत्तर हज़ार चार सौ पीसेस जो है आप प्रोडक्शन कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग को पता है कि पाँच रुपये वाले पैकेट में तीस पीस होता है। तो यहाँ पे आपका जितना नंबर ऑफ पीसेस था इतना तीन लाख चौहत्तर हज़ार चार सौ, तो इतना में जो है आपका कितना नंबर ऑफ पैकेट जो है आपका प्रिपेयर होगा। फ्रेंड्स यहाँ पे जो टोटल पैकेट है बारह हज़ार चार सौ अस्सी पैकेट जो है पाँच रुपया वाले आप तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका प्रोडक्शन कॉस्ट पता था तीन रुपये जो है आपका प्रोडक्शन कॉस्ट एक पैकेट का आ रहा है। तो यहाँ पे जो सेलिंग प्राइस है आपका होलसेलर का वो आप साढ़े तीन रुपये में करेंगे। तो इसके हिसाब से यहाँ पे जो टोटल आप पैकेट तैयार कर रहे थे पूरे महीने में, तो इसका कितना रेवेन्यू आएगा। तो यहाँ पे देख रहे हैं साढ़े तीन रुपया पर पैकेट का यहाँ पे प्राइस है और यहाँ पे बारह हज़ार चार सौ अस्सी पैकेट है। तो इसके हिसाब से टोटल मंथली रेवेन्यू कितना आ रहा है, तैंतालीस हज़ार छः सौ अस्सी रुपया आपका निकल के आ रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आपको पूरा नेट प्रॉफिट निकालना है तो इसके लिए आपके लघु उद्योग में मंथली कितना खर्चा हो रहा है उसके बारे में आपको पूरी तरह से नॉलेज होनी चाहिए। अगर आपको नॉलेज है तभी जो है आप नेट प्रॉफिट निकाल पाएंगे। तो चलिए हम लोग यहाँ पे मंथली एक्सपेंडिचर के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला जो एक्सपेंडिचर है, जो भी मैन पावर आप रखेंगे उसका सैलरी आपको देना पड़ेगा। तो मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है क्योंकि फ्रेंड्स ये जो है आपका लघु उद्योग का बिजनेस है, आप इसको घर से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए आप मैन पावर में वुमेन को सबसे ज़्यादा कंसिडर कीजिए, ठीक है। क्योंकि फ्रेंड्स आप वुमेन को कम सैलरी में भी रख सकते हैं, बट मेन को आप कम सैलरी में नहीं रख पाएंगे। तो यहाँ पे जो मैन पावर रहेगा एक वुमेन रख सकते हैं, इसके बाद आप खुद एक मैन पावर होंगे। तो यहाँ पे एक मेन पावर का मैंने आठ हज़ार रुपये सैलरी कंसिडर किया है। इसके बाद जो है आपको इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा यहाँ पे आएगा। तो इलेक्ट्रिसिटी में जो है यहाँ पे तीन हज़ार रुपये आपको महीने का लग जाएगा। और यहाँ पे मैंने मिसलेनियस एक्सपेंडिचर जो है दस हज़ार रुपये दिखाया है। तो टोटल यहाँ पे देखें ना तो आपको इक्कीस हज़ार रुपये जो है आपका टोटल मंथली एक्सपेंडिचर इस बिजनेस में आने वाला है। तो यहाँ पे मैंने नीचे नेट प्रॉफिट कैलकुलेट किया है। नेट प्रॉफिट निकालने के लिए आपको total revenue minus total expenditure करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो है आप मंथली जो है इस बिजनेस से बाईस हज़ार छः सौ अस्सी रुपया आप इस बिजनेस में अर्न कर सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे जो भी मैं आपको नेट प्रॉफिट दिखा रहा हूँ बाईस हज़ार छः सौ अस्सी रुपये का, ये आप तभी अर्न कर पाएंगे जब आप अपने यूनिट का टोटल नंबर ऑफ पैकेट आप सेल करेंगे। यहाँ पे जो आपका महीने का जो पैकेट था बारह हज़ार चार सौ अस्सी पैकेट था, तो अगर आप इसको सेल करते हैं तभी आपको ये नेट प्रॉफिट दिखेगा। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं बताना भूल गया कि फ्रेंड्स यहाँ पे जो भी आपका नेट प्रॉफिट निकल के आ रहा है इसमें जो है आपका एक अलग से रॉ मटेरियल का खर्च आने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स आपका नेक्स्ट प्रोडक्शन फिर से स्टार्ट होगा तो उस नेक्स्ट प्रोडक्शन के लिए जो है यहाँ पे आपको अपने पैसे को रोटेट करना पड़ेगा।
तो कहीं ना कहीं इनिशियल लेवल पे जो है आपको 100 केजी का रॉ मटेरियल आपको परचेस करना पड़ेगा, जिसके लिए आपको आठ हज़ार रुपये यहाँ से निकालने पड़ेंगे। तो कहीं ना कहीं अगर आप यहाँ पे देखें तो आपका जो मंथली यहाँ पे जो आपको इसमें पैसा दिखेगा वो अराउंड जो है बारह से पंद्रह हज़ार के बीच में आपको दिखने वाला है। फ्रेंड्स ये जो आपका प्रॉफिट है धीरे धीरे इंक्रीज करेगा। हो सकता है कि शुरुआती के तीन महीने जो है आपका बिजनेस उतना नहीं चले जितना चलना चाहिए। जैसे जैसे आप मार्केट पकड़ेंगे फ्रेंड्स वैसे वैसे जो है आपका प्रॉफिट जो है इंक्रीज करते जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पूरी जानकारी दे सका कि अगर आप cotton wick का manufacturing business स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं। इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए। और फ्रेंड्स इस बिजनेस के रिगार्डिंग प्रोजेक्ट रिपोर्ट चाहिए तो फ्रेंड्स आप लोग मुझे इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आप मेरे Instagram पे आइए, वहाँ पे मुझे पर्सनली मैसेज कीजिए, मैं डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूंगा। और वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए ताकि फ्रेंड जिन लोगों को नहीं जानकारी उन लोगों को जानकारी हो सके। बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद।